हलो गाइज, अब यू कैसे हैं आप सब लोग, I hope आप लोगों का J-Mains का प्रिपरेशन काफी अच्छा चल रहा होगा, so guys वक्त बहुत ही कम बचा है, तो मैं आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आप लोगों को 5 विराट टिप्स दूँगा So guys, चलिए शुरू करते हैं, विराट कोली के विराट टिप्स, सक्सेस मंत्रा विद विराट कोली, पहला टिप, now the first tip is, that is winner attitude, now that is so much important, so guys look at विराट कोली, अगर आप में winner attitude ही नहीं है, तो आपका selection होगा कैसे, so दो लड़के थे, एक लड़का कहता है यार मेरा selection नहीं हो सक पका है यार, IIT या NEET में मेरी एक seat तो पकी है, NIT के अदर मेरी एक seat तो पकी है guys, so इस तरह से अगर आप winner attitude के साथ exam देने जाएंगे, तो आपके selection को कोई भी नहीं रोक सकता है, लेकिन winner attitude के साथ साथ, इसको develop करने के साथ साथ, आप लोगों को चार और काम करने आप लोगों को biological clock schedule का सहारा लेना है, ये क्या है, देखिए, आप लोगों का exam जो है J.Mains का वो है साड़े 9 से साड़े 12 बजे तक, so इस वक्त में हमेशा इस 6 दिन में आप लोगों को mock test देने, क्यों देने, क्योंकि इस वक्त अगर आप ये काम करते हैं, तो अगले 6 दिन क ये बात जब ये exam आएगा, तो आपका mental strength बड़ा हुआ होगा, आपका mind active होगा, तो आप असानी से सारे question को attempt to read out कर पाएंगे, और साथी साथ अपने paper के pattern को भी fix करिए, आप जब mock test देंगे, तो 3 hour में कोशिश करिए कि जितने भी chemistry के 30 question है, उनको 45 minute में read कर लीजिए, question करन 1 hour दीजे और maths को 1.15 hour दीजे, that is so much important, 1 hour 15 minute maths को क्यों, क्योंकि वो थोड़े से paper lengthy होते हैं, hard होते हैं, so आप chemistry को paper असान होता है, वो 45 minute में sold किया जा सकता है, इस pattern को follow करिए, ताकि 6 दिन बाद जब ये main exam, जब main struggle आएगा, उस time पे आप mentally prepare हों कि मुझे करना क्या है, so पहला क जो आपको करना है, वो है self discipline, जो आपको अपने अंदर पैदा करना होगा, 6 दिन में, मेहनत करिये, हो सकता है, सब चीज पॉसिबल है, तीसरा tip, that is so much important, work on your weaknesses, guys, अपने weaknesses पर काम करो, exam देने मातर से कुछ होगा नहीं, आप लोगों को क्या करना है, कि जब आप question attempt कर रहे थे उस smoke test में, तो आपने जो चूबी silly mistakes करी, उनको ध्यान से देखिए, आप पूरे दिन को schedule कर लिजे, maths के लिए 3 hour, physics के लिए 3 hour, chemistry के लिए 2 hour, और उसके बाद जितनी भी आपने silly mistakes करी, उन पे आप काम करिए, उसके लबाब पूरे दिन में, हर time MCQs को solve करते रहे, जितना आपने maths को दिये हैं, या फिर 2 hour, आपने chemistry को दिये हैं, या फिर 3 hour, आपने physics को दिये हैं, उस particular time period में, आप लोगों को MCQs को solve करते रहना है, guys, अपने weaknesses पर काम करो, it's now or never, ये 6 दिनी हैं आप लोगों के पास, do work hard, do work hard, अगला tip, that is so much important, focus on your strength, guys, देखिए, आपने अभी 12th पास किया है, तो 12th के topic तो आपको आते ही होंगे, so, आप लोगों को नए topics पर try नहीं करना है, देखिए, guys, बहुत सरे बच्चे अपना समय भरबात करते हैं, नए topic के अंदर, लेकिन वो fruitful बिल्कुल भी नहीं है, आपको क्या लगता है कि, जो 2 साल में आपने नहीं पढ़ focus on your strength, weaknesses या weak topics को जो आपको लगता है कि यह नहीं कर पाएंगे, उनको छोड़ दीजिए, skip करिए, उसके लिए मैंने आज एक video भी डाला है, इसको आप देख सकते हो कि आप कौन से topic आपके लिए important है, chapter wise, उसको बड़े धान से देखिए, अब चलते हैं, अगले tip and that is so much important and that is health is the key at the end of the day, जो physically और mentally fit होगा guys, वो 3 hours को steel कर लेगा, उसी के होंगे वो 3 hours और वो champion होगा और वो selection अपना करवा लेगा, तो इसके लिए अपने 6 दिन के अंदर physical strength को develop करने के लिए, आप jogging का सहारा लो, exercise करो, हाथ पाँ हिलाओ यार, look at Virat Kohli, यह आज successful इस वज़े से भी है कि वो अपनी health पर बहुत जादा काम करता है, health conscious है, junk food से दूर रो, अच्छा food खाओ, जिससे आपकी physical strength और mental strength बढ़ेगा, और अपनी mental strength को बढ़ाने के लिए, इन दिनों में, सुबह उठो, थोड़े दिन meditation करो guys, that is so much important, 20 minutes कोशिश करो, yoga करने का, या meditation करने का, जिससे आप concentration level बढ़ेगा, आपकी questions में concentration level अगर बढ़ा, तो आपकी mental strength भी बढ़ेगी, no doubt, और आपका exam बहुत ही अच्छा जाएगा, so guys, यह मेरी तरफ से थे, विराट कोली की style में 5 tips, so guys, अगर आपको अच्छा लगाओ, तो please share करो video को, subscribe करो, like करो, comment करो, और ना भूलो, और thank you so much guys, yad rakho, it's now or never, thank you so much for watching, thanks a lot.